नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 15 सितंबर, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Seemanchal दौरे पर KK Pathak ने Purnia के स्कूलों का किया निरीक्षण। बिहार में 1000 से अधिक लोगों को रोजगार देगी ब्रिटानिया। सोशल मीडिया से बिजली उपभोक्ताओं की शिकायतों का निपटारा कर रही बिजली कंपनियां। इंडिया ने इन 14 पत्रकारों के शो का किया बायकॉट। आज होगी भारत और बांग्लादेश की टक्कर, श्रेयस अय्यर की होगी वापसी। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Coal India Limited में 560 पदों पर निकली भर्ती। Coal India Limited की तरफ से मैनेजमेंट ट्रेनी के 560 पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वे उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वे Coal India Limited की आधिकारिक website coalindia.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 12 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो इस वैकेंसी से संबंधित ट्रेड में इंजीनियरिंग की डिग्री रखने वाले कैंडिडेट्स आवेदन के पात्र हैं। आवेदकों के पास गेट 2023 पास का स्कोर बोर्ड होना अनिवार्य है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए आप वेबसाइट पर जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। Seemanchal दौरे पर KK Pathak ने Purnia के स्कूलों का किया निरीक्षण। बीते दिन बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा बिहार के Purnia के राजा पृथ्वी चंद्र ऊंचे मध्य विद्यालय का निरीक्षण किया गया। बता दें कि इस दौरान उन्होंने स्कूलों में साफ सफाई की सही व्यवस्था नहीं देख अधिकृत एजेंसी को फटकार लगाई और नियमित रूप से साफ सफाई करने का निर्देश दिया। इसके अलावा उन्होंने इस दौरान निर्देश दिया कि जो बच्चे 3 दिन से अधिक अनुपस्थित रहते हैं उनका स्कूल से नाम काट दिया जाए। वहीं अगर स्कूल के आसपास कोई कोचिंग चल रहा हो तो उस पर कार्रवाई की जाए और उसे बंद करा दी जाए। उन्होंने स्कूल के प्रधानाध्यापक से भी शिक्षण व्यवस्था को लेकर जानकारी ली और स्कूलों में छात्रों की उपस्थित संख्या को देखकर संतुष्टि जताई। मालूम हो कि KK Pathak की ओर से बीते दिन Purnia के कई विद्यालयों का निरीक्षण किया गया, जिसमें रामानंद मध्य विद्यालय, कलानंद उच्च विद्यालय गढ़बेनली समेत कई स्कूल के नाम शामिल हैं। इसके अलावा उन्होंने अररिया के भी कई स्कूलों में निरीक्षण किया और कहा कि अररिया में बच्चों की हाजिरी जो 20% थी वह 81% हो गई है। पिछले 2 महीने में अररिया में एवरेज हाजिरी 50% से अधिक हो गई है। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे RajvardhanSinha के बारे में। RajvardhanSinha का जन्म आज ही के दिन 1971 में हुआ था। यह एक भारतीय पुलिस सेवा अधिकारी हैं। 2013 में वह अतिरिक्त आयुक्त आर्थिक अपराध शाखा मुंबई के रूप में कार्यरत थे। 2015 में उन्हें नागपुर महाराष्ट्र के संयुक्त पुलिस आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया था। 2018 में उन्हें आर्थिक अपराध शाखा मुंबई के संयुक्त पुलिस आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया था और अब वह वर्तमान में महाराष्ट्र के विशेष पुलिस महानिरीक्षक के रूप में तैनात रहे। उन्होंने एक पुलिस पदाधिकारी के रूप में स्नातक की उपाधि प्राप्त की और उन्नीस सौ संतानवे में महाराष्ट्र में आईपीएस में शामिल हुए। RajvardhanSinha ने महाराष्ट्र के गढ़चिरौली में पुलिस अधीक्षक के रूप में कार्य किया। वहां उनके काम के लिए उन्हें सांप्रदायिक सद्भाव के लिए महात्मा गांधी शांति पुरस्कार 2000 मिला। Rajvardhan Sinha उन दो वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों में से एक थे जिन्होंने 2008 में मुंबई में 26/11 के आतंकवादी हमले के दौरान ताजमहल पैलेस होटल में प्रवेश किया था। इसके लिए उन्हें बाद में सम्मानित किया गया, लेकिन उन्होंने वीरता पुरस्कार लेने से इनकार कर दिया। 2014 में उन्हें यह पुरस्कार प्रदान किया गया। इस घटना की कहानी सिन्हा के कार्यों सहित एड्रियन लेवी और कैथी स्कॉट क्लार्क के पुस्तक the seize में दर्ज की गई थी। सिन्हा को 2013 में विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति पदक से सम्मानित किया गया था। UPSC मुख्य परीक्षा आज से, परीक्षा केंद्रों पर इन बातों का रखे ध्यान। आज यानी कि 15 सितंबर से संघ लोक सेवा आयोग यानी कि UPSC की ओर से आयोजित सिविल सेवा की मुख्य परीक्षा की शुरुआत होने वाली है। बता दें कि परीक्षा दो पाली में आयोजित की जाएगी, जिसमें से पहली पाली की परीक्षा की शुरुआत सुबह 9 बजे तो वहीं दूसरी पाली की परीक्षा की शुरुआत दोपहर 2 बजे से होगी। ऐसे में जो उम्मीदवार इस परीक्षा में शामिल होने वाले हैं उनके लिए एडमिट कार्ड के साथ गाइडलाइंस भी जारी कर दिए गए थे, जिसके अंतर्गत यह जानकारी दी गई है कि परीक्षा शुरू होने से 10 मिनट पहले हॉल को बंद कर दिया जाएगा। वहीं उम्मीदवारों को परीक्षा हॉल में calculator, mobile phone, pen drive, smart घड़ियां, ब्लूटूथ डिवाइस या अन्य डिजिटल गैजेट लेकर जाने की मनाही है। सभी आवेदकों को केवल साधारण कलाई घड़ी का ही उपयोग करना है। उम्मीदवार आयोग के नोटिस के अनुसार कोविड 19 निर्देशों का भी पालन करें। परीक्षा हॉल के अंदर उम्मीदवारों को मूल फोटो, पहचान पत्र के साथ ई प्रवेश पत्र 2023 का प्रिंट आउट ले जाना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह परीक्षा 5 दिनों तक चलने वाली है, जिसमें से 15 सितंबर, 16 सितंबर, 17 सितंबर, 23 सितंबर और 24 सितंबर निर्धारित की गई है। एसपी सिंगला अपने पैसे पर अगुवानी पुल का करेगी निर्माण। पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस केवी चंद्रन की खंडपीठ के द्वारा भागलपुर के पास अगुवानी घाट पर गंगा नदी के ऊपर बन रहे पुल के ध्वस्त होने के मामले पर सुनवाई करते हुए यह स्पष्ट कर दिया गया कि पुल निर्माण कंपनी के प्रबंध निदेशक के द्वारा आश्वासन दिया गया है कि पुल के क्षतिग्रस्त हिस्से को कंपनी अपने खर्च पर निर्माण करवाएगी। बता दें कि कोर्ट ने एसपी सिंगला कंपनी के प्रबंध निदेशक की ओर से यह आश्वासन दिए जाने पर संतोष व्यक्त करते हुए मामले को निष्पादित कर दिया। पिछली सुनवाई में कोर्ट के द्वारा पुल निर्माण कंपनी एसपी सिंगला को निर्देश देते हुए कहा गया था कि वे हलफनामा दायर कर अंडरटेकिंग दे और अपने खर्च पर पुल के ध्वस्त भाग का निर्माण करवाएं। वहीं इससे पूर्व की सुनवाई में कोर्ट के द्वारा राज्य सरकार को निर्देश देते हुए कहा गया था कि इस घटना की पूरी जानकारी देते हुए हलफनामा दायर करे। वहीं याचिकाकर्ता को कोर्ट के द्वारा 2 सप्ताह का समय दिया गया था ताकि वे राज्य सरकार द्वारा दायर हलफनामा का जवाब दे सके। बिहार में 1000 से अधिक लोगों को रोजगार देगी ब्रिटानिया। बहुत जल्दी बिहार की राजधानी पटना के सिकंदरपुर औद्योगिक क्षेत्र में 250 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से ब्रिटानिया की एक फैक्ट्री खुलने वाली है, जिसमें बिस्कुट का उत्पादन किया जाएगा, जो कि वर्ष 2023 के नवंबर महीने से शुरू हो जाएगा। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार इस फैक्ट्री की बिस्कुट बनाने की कुल क्षमता 7000 टन प्रति वर्ष होगी। इस बारे में उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर जानकारी दी गई है कि नई ब्रिटानिया फैक्ट्री सिकंदरपुर औद्योगिक क्षेत्र बिहटा पटना में खुल रही है। बिस्कुट बनाने के लिए 3 लाइनें, क्षमता 70,000 टन प्रति वर्ष है।
एक हज़ार से ज्यादा लोगों को नौकरी देंगे। 250 करोड़ से अधिक की परियोजना लागत के साथ नवंबर 2023 तक व्यावसायिक उत्पादन शुरू कर देंगे। इसके साथ ही उन्होंने ट्वीट कर यह भी जानकारी दी है कि औद्योगिक क्षेत्र सिकंदरपुर बिहटा patna में प्लग एंड प्ले के लिए 40 से पचास हजार वर्ग फीट के आठ नए औद्योगिक शेड निर्माणाधीन है। दिसंबर 2023 तक तैयार हो जाएगा। कपड़ा और चमड़ा उद्योग के लिए चार लाख वर्ग फीट जगह। आज से विवि कॉलेजों की रोज होगी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। 15 सितंबर से यानी कि आज से प्रतिदिन राज्य के विश्वविद्यालयों के कुल सचिवों और सभी कोटि के कॉलेज प्राचार्यों के साथ बिहार राज्य उच्चतर परीक्षा परिषद के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की मदद से योजनाओं और गतिविधियों की समीक्षा करने की शुरुआत होने वाली है। बता दें कि इसको लेकर विभाग के सचिव सह बिहार उच्चतर परीक्षा परिषद के राज्य परियोजना निदेशक वैद्यनाथ यादव के द्वारा विश्वविद्यालय के कुल सचिवों को पत्र लिखकर जानकारी दे दी गई है, जिसमें यह बताया गया है कि आज यानी कि पंद्रह सितंबर से शाम पाँच बजे प्रतिदिन बिहार राज्य उच्चतर परीक्षा परिषद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बिहार राज्य उच्चतर परीक्षा परिषद जुड़कर परीक्षा कैलेंडर, शिक्षक, शिक्षकेतर कर्मचारी और छात्र छात्राओं की उपस्थिति, निरीक्षण रिपोर्ट आदि की जानकारी लेंगे। मालूम हो कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए सभी विश्वविद्यालयों और कॉलेजों को लिंक बीते दिन यानी कि चौदह सितंबर को ही उपलब्ध करवा दिया गया है। सोशल मीडिया से बिजली उपभोक्ताओं की शिकायतों का निपटारा कर रही बिजली कंपनियां। बिहार राज्य पावर होल्डिंग कंपनी लिमिटेड के senior protocol officer Khwaja Jamal के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अब बिजली कंपनियां सोशल मीडिया के माध्यम से बिजली उपभोक्ताओं के शिकायतों को सुलझाने में काम कर रही है, जिससे वर्ष 2021 अप्रैल महीने में BSPHCL के ट्विटर हैंडल पर मात्र जहां 500 फॉलोवर्स थे, अब उनकी संख्या बढ़कर 25,000 से ज्यादा हो गई है। उसी तरह NBPDCL और SBPDCL के क्रमशः 900 और 625 फॉलोवर्स थे, जो बढ़कर आज क्रमशः बाईस हजार चार सौ उनसठ और सत्रह हजार चार सौ चौसठ हो गए हैं। उन्होंने बताया कि सोशल मीडिया के माध्यम से कंपनी और उपभोक्ताओं के बीच संवाद काफी सुगम और सरल हो गया है। BSPHCL के अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक संजीव हंस सोशल मीडिया पर आई शिकायतों पर अपनी नजर बनाए रखते हैं और उनके समाधान के लिए वे अधिकारियों को नियमित रूप से दिशा निर्देश देते रहते हैं। उन्होंने कहा कि 24 घंटे के अंदर शिकायतों का निवारण कर दिया जाता है। ऐसे में अगर आप भी बिजली से जुड़ी किसी प्रकार की शिकायत करवाना चाहते हैं तो बिजली उपभोक्ता ट्विटर एक्स पर एट द रेट सेवा dash N B P D C L और एट द रेट सेवा dash S B P D C L को फॉलो कर अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे कोल्हुआ के बारे में। कोल्हुआ एक प्रसिद्ध बौद्ध उत्खनन स्थल है जो patna से लगभग पैंसठ किलोमीटर उत्तर पश्चिम में स्थित है। उत्खनन से प्रसिद्ध अशोक स्तंभ का पता चला है, जिसके शीर्ष पर शेर की मूर्ति है। उत्खनन से बौद्ध धर्म से संबंधित कई अन्य लेख भी प्राप्त हुए। सम्राट अशोक ने कोल्हुआ में सिंह स्तंभ का निर्माण कराया था। यह लाल बलुआ पत्थर के अत्यधिक पॉलिश किए गए एकल टुकड़े से बना है, जिसके ऊपर अठारह दशमलव मीटर ऊंची एक घंटी के आकार की पूंजी लगी है। स्तंभ के शीर्ष पर एक शेर की आदमकद आकृति स्थापित है। यहाँ एक छोटा सा तालाब है जिसे रामकुंड के नाम से जाना जाता है। कोल्हुआ में एक ईंट के स्तूप के बगल में यह स्तंभ बुद्ध के अंतिम उपदेश की याद दिलाता है। डेंगू संक्रमण को बढ़ने से ऐसे बचाएं। इन दिनों बिहार में डेंगू के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग भी इसको लेकर पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। बता दें कि बिहार में डेंगू के मरीजों की संख्या तेरह सौ को पार कर चुकी है। ऐसे में अब बचाव की सर्वोत्तम उपाय है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आईपीआरडी बिहार के द्वारा पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि डेंगू की बीमारी संक्रमित मादा एडिस एजिप्टी मच्छर के काटने से होती है, जो कि रात में नहीं बल्कि दिन में काटती है। ऐसे में हमें खुद को दिन में भी संभल के रहने की आवश्यकता है। मालूम हो कि यह मच्छर स्थित साफ पानी में पनपता है। वहीं वैसे लोग जो इस बीमारी से पीड़ित है उन्हें मच्छरदानी में ही सुलाए ताकि डेंगू के संक्रमण को बढ़ने से रोका जा सके। बता दें कि राज्य के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में एवं जिला अस्पतालों में डेंगू से पीड़ित मरीजों के लिए इलाज की सुविधा बिल्कुल निःशुल्क है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए अथवा शिकायत दर्ज कराने के लिए निःशुल्क हेल्पलाइन नंबर एक शून्य चार पर कॉल कर संपर्क किया जा सकता है। rohtas में आज लग रहा रोजगार मेला। अगर आप भी बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए काफी मददगार साबित हो सकता है। दरअसल आज बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा rohtas में एक रोजगार मेला का आयोजन करवाया जा रहा है, जो कि अवर प्रादेशिक नियोजनालय डालमिया नगर डालमिया नगर मैदान के पास आयोजित हो रहा है। ऐसे में वे लोग जो इस रोजगार मेला में शामिल होना चाहते हैं वे आज के दिन सुबह दस बजे से शाम चार बजे तक उसमें शामिल हो सकते हैं। मालूम हो कि इस रोजगार मेला में न तो किसी प्रकार की रजिस्ट्रेशन फी है और न ही कोई जॉब प्लेसमेंट। इस रोजगार मेला के जरिए सेल्स ट्रेनी के पदों पर नौकरी दी जाएगी और इसके लिए वेतन के रूप में दो महीने के लिए सात हजार रुपए दिए जाएंगे। वहीं उसके बाद तीसरे महीने से दस हजार रुपए और पीएफ समेत अन्य लाभ दिए जाएंगे। सीएम नीतीश ने muzaffarpur में भाभा कैंसर अस्पताल एवं अनुसंधान केंद्र में नई सुविधाओं का किया शुभारंभ। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा muzaffarpur के एसकेएमसीएच परिसर स्थित होमी भाभा कैंसर अस्पताल एवं अनुसंधान केंद्र में बुद्धा ऑपरेशन थिएटर कॉम्प्लेक्स का फीता काटकर उद्घाटन किया गया। वहीं उद्घाटन के पश्चात मुख्यमंत्री ने ऑपरेशन थिएटर, आईसीयू आदि का निरीक्षण किया और मरीजों को दी जाने वाली स्वास्थ्य संबंधी सुविधाओं की जानकारी ली। निरीक्षण के क्रम में अधिकारियों को निर्देश देते हुए उन्होंने कहा कि यहाँ पर चिकित्सकों, अस्पताल कर्मियों और भर्ती मरीजों को किसी प्रकार की दिक्कत न हो, इसका विशेष ख्याल रखा जाए। यहाँ पर अगर किसी प्रकार की परेशानी होती है तो उसका तुरंत निराकरण किया जाए। वहीं इसके अलावा सीएम नीतीश ने अस्पताल में इलाजरत श्रीमती सुनीता देवी को बेहतर इलाज के लिए चिकित्सा राहत कोष से पांच लाख रुपए की सहायता राशि भी दी। उन्होंने कहा कि यहाँ पर भर्ती मरीजों को हर प्रकार की सुविधा मिले, चिकित्सकों एवं अस्पताल कर्मियों के आवासन की बेहतर सुविधा उपलब्ध हो, इसके लिए राज्य सरकार हर संभव मदद करने के लिए तैयार है।
Bihar police के इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पदों पर भर्ती को लेकर परीक्षा कैलेंडर जारी। बीते दिन तेजस्वी यादव के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर यह जानकारी दी गई है कि Bihar Police में सिपाही के इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पदों पर सीधी नियुक्ति हेतु परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिए गए हैं, जिसके तहत इस परीक्षा का आयोजन एक अक्टूबर, सात अक्टूबर और पंद्रह अक्टूबर को किया जाएगा। बता दें कि इस परीक्षा को लेकर ई एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है, जिस उम्मीदवार W W W dot C S B E dot B I H dot N I C dot in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। मालूम हो कि कैंडिडेट्स को परीक्षा केंद्र पर ई एडमिट कार्ड के साथ अपना पहचान पत्र ले जाना अनिवार्य है और इसके साथ ही उम्मीदवार को अपनी दो पासपोर्ट साइज फोटो भी लेकर जानी होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सिपाही भर्ती परीक्षा में शामिल कैंडिडेट्स को एग्जाम के बाद भी अपना ई एडमिट कार्ड संभाल कर रखना होगा। nawada साइबर पुलिस ने दो साइबर ठग को किया गिरफ्तार। इन दिनों साइबर से जुड़ी आपराधिक घटनाओं में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। ऐसे में इन पर नकेल कसने के लिए साइबर पुलिस के द्वारा जी तोड़ कोशिश की जा रही। इसी कड़ी में nawada साइबर थाना के द्वारा साइबर थानाध्यक्ष ज्योति प्रिया के नेतृत्व में गठित पुलिस की टीम के द्वारा दो साइबर ठग को गिरफ्तार किया गया है, जो फर्जी Aadhaar card based payment system A E P S के माध्यम से लोगों के खाते से अवैध तरीके से पैसे की निकासी करते थे। बता दें कि इनकी गिरफ्तारी पुलिस के द्वारा मिर्जापुर मोहल्ले से की गई है। मालूम हो कि जिन दो आरोपियों की गिरफ्तारी की गई है, उनकी पहचान सूरज कुमार और रितेश कुमार के रूप में की गई है। ठगों के द्वारा अपना जुर्म स्वीकार कर लिया गया है। इस दौरान पुलिस के द्वारा दोनों साइबर ठग के पास से पांच मोबाइल, छह विभिन्न बैंकों के एटीएम कार्ड, सात विभिन्न बैंकों के पासबुक, चार पैन कार्ड, चार चेकबुक और तीन आधार कार्ड बरामद किए गए हैं। बिहार के कई जिलों में बारिश की संभावना। बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में बारिश की संभावना न के बराबर बनी हुई है। हालांकि विभाग की तरफ से जो अपडेट साझा किया जा रहा उसमें यह बताया गया है कि दक्षिण बिहार में वज्रपात एवं मेघ गर्जन की चेतावनी जारी की गई है। बता दें कि मौसम विभाग ने राजधानी पटना के साथ ही उन्नीस जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। साथ ही यह भी बताया गया है कि प्रदेश के कुछ हिस्सों में छिटपुट बारिश होने की पूरी संभावना है। विभाग की तरफ से पंद्रह सितंबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के उत्तर पश्चिम, दक्षिण पश्चिम और दक्षिण मध्य के जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की संभावना जताई गई है। सोलह सितंबर को लेकर जारी अपडेट में बारिश से इनकार किया गया है। प्रदेश में अगर बारिश नहीं होती तो धान की फसलों को सबसे ज्यादा नुकसान होगा। बीएड पास अभ्यर्थियों के समर्थन में बीजेपी ने सरकार से की ये मांग। बीपीएससी और शिक्षा विभाग के द्वारा मिलकर यह फैसला लिया गया है कि शिक्षक बहाली में शामिल बीएड पास कैंडिडेट्स के रिजल्ट पर रोक लगा दी गई है, जिससे कि बीएड पास अभ्यर्थियों का शिक्षक बनने का सपना टूट गया है। इसी को लेकर विधानसभा में प्रतिपक्ष नेता विजय सिन्हा के द्वारा शिक्षक अभ्यर्थियों के समर्थन में आते हुए बिहार सरकार पर निशाना साधा गया। उन्होंने कहा कि इन बच्चों का क्या दोष है, विद्यार्थियों के शारीरिक, मानसिक और आर्थिक परेशानियों का जवाब कौन देगा। उन्होंने कहा कि हम मानते हैं कि माननीय न्यायालय के निर्णय का सम्मान हो, लेकिन इन बच्चों का दोष क्या है जो अपनी परीक्षा के लिए प्लेटफॉर्म पर कष्ट सहकर मेहनत करके परीक्षा दिया, इसके आर्थिक, मानसिक, शारीरिक नुकसान का भरपाई कौन करेगा? चाहे शराब नीति हो, बालू नीति हो या शिक्षा नीति हो, वह केवल वसूली नीति बनकर रह गया है। तैंतीस वर्षों की भाई भाई सरकार में शिक्षा विभाग लगातार उनके जिम्मे रहा है। तीन दशक में भर्ती के लिए एक बेहतर नियम नहीं बना पाए। अब चुनाव का समय है, तब आप वसूली के लिए तमाशा कर रहे हैं। प्रतिभा का सम्मान कीजिए और समाधान निकालिए। अब आंगनबाड़ी केंद्रों के चौंतीस लाख बच्चों का बनेगा रिपोर्ट कार्ड। अगले महीने यानी कि अक्टूबर से राज्य के एक दशमलव एक पाँच लाख आंगनबाड़ी केंद्रों के चौंतीस लाख पचास हजार बच्चों की अगले तीन साल तक एक रिपोर्ट कार्ड तैयार की जाएगी, जिसमें बच्चों को शैक्षणिक और शारीरिक विकास को लेकर जानकारी शामिल होगी। बता दें कि इसको लेकर रिपोर्ट कार्ड का फॉर्मेट आंगनबाड़ी केंद्रों को भेज दिया गया है। मालूम हो कि प्रथम संस्था और एस सी ई आर टी के द्वारा मिलकर तैयार किया गया है। नई शिक्षा नीति दो हज़ार बीस के तहत स्कूल जाने के पूर्व बच्चों की शिक्षा का अवलोकन किया जाना है, जिसमें बच्चों के शारीरिक विकास के साथ उनका मानसिक विकास कैसे हो, इस पर फोकस किया जाएगा। इसके लिए सेविकाओं को प्रशिक्षित किया गया है, जो हर माह बच्चे की पूरी जानकारी भरने का काम करेंगी और फिर हर माह के चौदह तारीख को यह रिपोर्ट कार्ड अभिभावकों को दिखाया जाएगा। इसके अलावा अभिभावक से स्वागत कार्ड भरवाया जाएगा, जिसमें अभिभावक से छह प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें बच्चे का रंग पहचानना, गिनती करना, चित्र पहचानना, छोटा बड़ा बताना, संतुलन बनाकर चलना आदि शामिल है। ईडी दफ्तर में एमएलसी राधाचरण के समर्थकों और सुरक्षा कर्मियों के बीच तीखी नोकझोंक। बीते दिन एमएलसी राधाचरण सेठ में समर्थकों और ईडी दफ्तर में मौजूद सुरक्षा कर्मियों के बीच राधाचरण सेठ को ईडी दफ्तर से एमपी एमएलए कोर्ट ले जाने के दौरान गाड़ी में जबरन बैठाने को लेकर तीखी नोकझोंक हो गई। मालूम हो कि बुधवार की रात को ही ईडी की टीम के द्वारा भोजपुर के मशहूर बालू कारोबारी और जदयू विधान पार्षद राधाचरण शाह को बालू के अवैध कारोबार और टैक्स चोरी से लेकर गलत तरीके से संपत्ति अर्जित करने के आरोप में आरा के उनके फार्म हाउस से गिरफ्तार कर लिया गया था, जिसके बाद उन्हें रात भर पटना की ईडी ऑफिस पे रखा गया। मालूम हो कि छापेमारी के दौरान ईडी के हाथों कई दस्तावेज भी लगे हैं। इससे पहले भी पटना में कई दिनों तक राधाचरण शाह और उनके बेटे कन्हैया से ईडी दफ्तर में पूछताछ हुई थी। वहीं बीते दिन जेडीयू एमएलसी राधाचरण को एमपी एमएलए कोर्ट में पेश किए जाने के बाद कोर्ट की ओर से उन्हें चौदह दिनों की हिरासत में बेऊर जेल भेज दिया गया है। जीतन राम मांझी ने सीएम नीतीश पर कसा तंज। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी आए दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमलावर रहते हैं। इसी कड़ी में एक बार फिर उन्होंने सीएम नीतीश पर तंज कसने का काम किया है। दरअसल उन्होंने जी बीस बैठक में सीएम नीतीश के पीएम मोदी से हुए मुलाकात पर कहा कि राजनीति में दो और दो चार नहीं हो सकते, दो और दो छह और बारह भी हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार सत्रह साल में सत्ता में बने हुए हैं, वे एक विचारधारा को लेकर नहीं चल रहे, जो कुछ अनर्गल बात करते रहे उसको साथ लेकर चले, जिसको तुच्छ कहकर छोड़ दिया उसको साथ लेकर चले, जिस बात को लेकर किसी को छोड़े वही बात आज भी है, लेकिन उस पर कोई विचार नहीं करते। कहने का मतलब कि कुर्सी के लिए वे कुछ भी कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि मैं पीएम मोदी के महानता को स्वीकार करता हूं कि नरेंद्र मोदी ने उन्हें बुलाया और अमेरिकी राष्ट्रपति से मुलाकात करवाई, जिन्होंने नरेंद्र मोदी को आज्ञा देकर विजय गायब कर दिया।
इंडिया ने इन चौदह पत्रकारों के शो का किया बायकॉट। विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया के द्वारा देश के चौदह टीवी पत्रकारों के खिलाफ एक बयान जारी कर कहा गया है कि इंडिया गठबंधन के नेता अब इनके शो में नहीं जाएंगे। बता दें कि जिन चौदह पत्रकारों को इंडिया गठबंधन के द्वारा बायकॉट किया गया है उनमें आदित्य त्यागी, अमन चोपड़ा, अमीश देवगन, आनंद नरसिम्हा, अर्नब गोस्वामी, अशोक श्रीवास्तव, चित्रा त्रिपाठी, गौरव सावंत, नविका कुमार, प्राची परासर, रूबिका लियाकत, शिव कुमार, सुधीर चौधरी और सुशांत सिन्हा के नाम शामिल हैं। मालूम हो कि इंडिया की ओर से यह फैसला बुधवार को ही समन्वय समिति की पहली बैठक में लिया गया था। वहीं इन पत्रकारों की नाम की सूची बीते दिन गुरुवार को जारी की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इंडिया की नेताओं की ओर से पहले से कथित आरोप लगाया जाता रहा है कि कुछ पत्रकार सत्ता की तरफदारी करते हैं। आज होगी भारत और बांग्लादेश की टक्कर, श्रेयस अय्यर की होगी वापसी। आज यानी कि 15 सितंबर को भारत और बांग्लादेश के बीच एशिया कप 2023 का आखिरी सुपर मुकाबला होने वाला है। ऐसे में भारत के लिए यह अच्छी खबर है कि मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज श्रेयस अय्यर प्रैक्टिस सेशन के दौरान टीम इंडिया में फिर से शामिल हो गए हैं। उन्होंने काफी देर नेट्स पर बल्लेबाजी की और इस दौरान वे काफी अच्छे लय में दिखे। मालूम हो कि पीठ में ऐंठन होने के कारण वे पिछले सुपर चार चरण के मुकाबलों में खेल नहीं पाए थे। वहीं बांग्लादेश के खिलाफ आज होने वाले मैच में श्रेयस अय्यर खेलेंगे या नहीं, इसको लेकर अब तक आधिकारिक तौर पर कुछ नहीं कहा गया है। अगर श्रेयस अय्यर फिटनेस टेस्ट में पास हो जाते हैं तो उनका खेलना तय है। ऐसे में केएल राहुल या ईशान किशन में कौन बाहर जाएगा ये देखना होगा। बता दें कि आज का यह मुकाबला तीन बजे से खेला जाना है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। गांधी इरविन समझौता 1931 को हुआ। स्वतंत्र भारत का पहला ध्वजपोत आईएनएस 1948 में दिल्ली मुंबई के बंदरगाह पर पहुंचा। भारत की राष्ट्रीय प्रसारण सेवा दूरदर्शन की शुरुआत उन्नीस सौ उनसठ में हुई। बेंगलुरु के मुंदीर शिवराजी ने 2009 में सब जूनियर बिलियर्ड्स का खिताब जीता। पेनिनसुला फाउंडेशन के चेयरमैन सुब्रतो चट्टोपाध्याय 2009 से 10 के लिए ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन के अध्यक्ष चुने गए। भारत प्रसिद्ध हिंदी साहित्यकार डॉक्टर रामकुमार वर्मा का जन्म 1905 को हुआ था। तमिलनाडु के प्रसिद्ध नेता और भूतपूर्व मुख्यमंत्री सी एन अन्नादुराई का जन्म 1909 को हुआ था। परमवीर चक्र से सम्मानित भूतपूर्व भारतीय सैनिक लांस नायक करम सिंह का जन्म 1915 को हुआ था। प्रसिद्ध कवि एवं साहित्यकार सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का जन्म 1927 को हुआ था। भारतीय अर्थशास्त्री, शैक्षणिक और राजनीतिज्ञ, कानून मंत्री और न्यायमूर्ति भारत के लिए सुब्रमण्यम स्वामी का जन्म उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ। भारतीय अभिनेत्री राम्या कृष्णन का जन्म उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के पांचवें सर संचालक के एस सुदर्शन का निधन 2012 को हुआ था। आज के दिन को अभियंता दिवस और संचायिका दिवस के रूप में मनाया जाता है। वेलकम में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री मुफ्त लैपटॉप योजना के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री मुफ्त लैपटॉप योजना के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि सोशल मीडिया पर एक नोटिस प्रसारित हो रहा है जिसमें दावा किया जा रहा है कि भारत सरकार प्रधानमंत्री मुफ्त लैपटॉप योजना 2023 के तहत युवाओं को मुफ्त लैपटॉप दे रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि नोटिस नकली है, ऐसी कोई योजना भारत सरकार के मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा नहीं चलाई जा रही।
मार्क जुकरबर्ग ने भारत में व्हाट्सएप चैनल किया लॉन्च। मेटा ने भारत समेत 150 देशों में व्हाट्सएप पर चैनल्स को लॉन्च कर दिया है। व्हाट्सएप चैनल एक तरह का वन वे ब्रॉडकास्ट टूल है, यानी इसके जरिए सिर्फ चैनल के एडमिन मैसेज भेज सकते हैं। चैनल्स के जरिए आर्टिकल, तस्वीरें, वीडियो और स्टिकर भेजा जा सकता है। इस फीचर के लॉन्च होते ही कई फिल्मी सितारों और सेलेब्स ने इसका इस्तेमाल भी शुरू कर दिया। यह फीचर इंस्टाग्राम के ब्रॉडकास्ट चैनल फीचर की तरह काम करता है और वन वे कम्युनिकेशन का विकल्प देता है। इसको लेकर मेटा के मुख्य कार्यकारी अधिकारी मार्क जुकरबर्ग ने व्हाट्सएप चैनल को लॉन्च किया। उन्होंने कहा कि मेटा न्यूज और अपडेट शेयर करने के लिए चैनल शुरू कर रहा हूं। दुनिया भर में आपके साथ जुड़ने के लिए उत्सुक हूं। मेटा के मुताबिक चैनल्स को लॉन्च करने का उद्देश्य एक ऐसी निजी ब्रॉडकास्ट सेवा मुहैया कराना है जो चैनल्स के एडमिन्स और उसके फॉलोअर्स दोनों की निजता का ख्याल रखें। इस नए फीचर के साथ सेलेब्स, ऑर्गेनाइजेशंस और कंपनियों को उनके फैंस, फॉलोअर्स या फिर कस्टमर से जुड़ने का आसान विकल्प मिलेगा। व्हाट्सएप ने बताया कि इस चैनल को ब्रॉडकास्टिंग टूल की तरह इस्तेमाल किया जा सकेगा, जिनमें केवल एडमिन ही टेक्स्ट, फोटोज, वीडियोज, पोल भेज सकेंगे। मेटा की तरफ से बताया गया है कि अगले कुछ हफ्ते और फीडबैक के आधार पर कंपनी और अधिक सुविधाएं जोड़ना और चैनलों को विस्तार करना जारी रखेगी। फिल्म चकदे एक्टर रियो कपाड़िया का निधन। शाहरुख खान की फिल्म चकदे में उनके साथ काम करने वाले जाने माने एक्टर रियो कपाड़िया का बीते दिन 14 सितंबर दोपहर साढ़े बारह बजे के करीब छियासठ साल की उम्र में निधन हो गया। बता दें कि उनकी मौत की पुष्टि उनके दोस्त फैजल मलिक के द्वारा की गई। वहीं अब उनका अंतिम संस्कार आज यानी कि 15 सितंबर को गोरेगांव के शिवधाम भूमि गोरेगांव में होने वाला है। हालांकि अब तक यह जानकारी निकलकर सामने नहीं आई है कि रियो कपाड़िया का निधन कैसे हुआ। वहीं एक्टर के निधन की खबर सुन सोशल मीडिया पर उन्हें हर कोई श्रद्धांजलि देता नजर आ रहा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रियो कपाड़िया ने भी अभी तक अपनी करियर में हैप्पी न्यू ईयर, मर्दानी, खुदा हाफिज, डी बिबुल, एजेंट विनोद जैसे फिल्मों में काम कर चुके हैं। वहीं हाल में उन्हें मेड इन हेवन 2 के एक एपिसोड में भी देखा गया था। इसके अलावा उन्होंने फेमस टीवी शो सपने सुहाने लड़कपन के और सिद्धार्थ तिवारी की महाभारत में भी देखा गया था। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar Police, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कहां में दुनिया के सबसे ऊंचे फाइटर एयरफील्ड का निर्माण किया जाएगा? Option A Ahmedabad, option B Chennai, option C Bangalore, option D Ladakh के न्योमा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी लद्दाख के न्योमा। अगला सवाल, हाल ही में पूर्वी दिल्ली के लोनी क्षेत्र में किसका निर्माण किया जाएगा? Option A kids park, option B दिव्यांग पार्क, ऑप्शन सी बुजुर्ग park, option C family park.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी दिव्यांग पार्क। अगला सवाल, हाल ही में सितंबर 2023 में विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहां में किया जाएगा? Option A Mexico, option B Toronto, option C Thailand, option D Sri Lanka. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मैक्सिको। अगला सवाल, बिहार में आदिवासियों के निवास के आरंभिक साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन ए चंपारण एवं muzaffarpur से, ऑप्शन बी munger एवं nalanda से, ऑप्शन सी गया एवं डेहरी से, ऑप्शन डी उपयुक्त में कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी munger एवं nalanda से। अगला सवाल, बिहार में आदि मानव की उपस्थिति के आरंभिक साक्ष्य किस युग के हैं? ऑप्शन ए पूर्व प्रस्तर युग, ऑप्शन बी मध्य प्रस्तर युग, ऑप्शन सी नव प्रस्तर युग, ऑप्शन डी हड़प्पा युग। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पूर्व प्रस्तर युग। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है प्रियामल यादव, मोहम्मद फहीम, कमलेश शर्मा, मुन्ना कुमार, ललन कुमार चंद्रवंशी, धर्मवीर शेरगिल, रानी कुमारी, मोहम्मद शकीर हुसैन, राजीव कुमार, मंजू देवी, गौतम कुमार, प्रहलाद कुमार, पवन सिंह, मंटू कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, अनवर करीम खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार अब तक हुए एशिया कप के हुए मैचों में किस भारतीय खिलाड़ी का प्रदर्शन सबसे अच्छा रहा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।